Hello everyone, welcome back, कैसे हैं आप लोग असकरते हैं, आप लोग बहुत अच्छी होंगे Dear students जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि event semester के परिच्छाओं के लिए संभावित परिच्छा कारेकरम जारी हो चुका है लेकिन कई सारे students के mind में ये doubt चल रहा है कि sir जो संभावित परिच्छा कारेकरम जारी हुआ है जो कि 22 June से परिच्छाओं स्टार्ट हैं, क्या उसमें अभी कोई संसोधन होगा, क्या परिच्छाओं पोस्टपोन होंगी या नहीं होगी तो dear students आप सभी लोगों ने official notification जरूर से जरूर देखा रहा होगा, साथी साथ आपने अपना time table भी download कर लिया होगा dear students जो official notification जारी हुआ है, उसमें साफ साफ ये लिखा गया था, कि ये जो परिच्छा कारेकरम है, ये संभावित परिच्छा कारेकरम है अगर इसमें किसी प्रकार की classing मिलती है, किसी प्रकार की कोई तुरूटी मिलती है, और आपकी जो सहस्थाएं हैं, अगर उगों उसमें करेंगी, वहां बताएंगी, तब उस परिच्छा कारेकरम में थोड़ा बहुत संसोधन हो सकता है अन्यथा की दसा में, revise timetable फिर से official website पर update हो जाएगा, आजएगा, अभी दूसरा timetable आएगा, लेकिन जो 22 June से आपकी परिच्छाएं हैं, ये मान की चलिए कि 99% से और है, कि 22 June से ही आपकी परिच्छाएं होंगी इसलिए डियो सेंट्स आप सभी लोगों को advice है, कि आप सभी लोग अपने even semester की पढ़ाई को अच्छे से start कर दिया, अच्छे से तयारी करिए, नहीं तो back लगेगी और समस्याएं जादा से जादा आपके लिए बढ़ जाएंगी सेकंड सेमेस्टर की applied math सेकंड को अच्छे तरीके से तयार कर सकते हैं, तो dear students अभी आपको ये मान के चलना है, ये आपकी जो परिच्छाएं हैं, वो 22 June से ही हैं, वो मान करके आप लोग तयारी करेंगे, तो dear students doubt को हटा दिए, केवल और केवल क्या करिए, तयारी करिए, बा